हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Exams DARE में। और आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं B pharm second semester के previous year solve papers की सीरीज़। इसमें जो है आज हम देखने जा रहे हैं pathophysiology का 2018-19 का जो हमारा question paper है हमारा AKTU का, उसको जो है हम आज डिस्कस करने जा रहे हैं। इसमें हमारा आ जाता है सेक्शन ए। सेक्शन ए में हमारा फर्स्ट क्वेश्चन आता है write the short note on feedback system. इसमें जो हमारा फीडबैक सिस्टम पे हमें शॉर्ट नोट देना है। ये होता क्या है चलिए देख लेते हैं। A physiological regulatory system in a living body that work to return the body to its normal internal state और commonly known as homeostasis. Basically हमारा जो है ये फिजियोलॉजिकल रेगुलेशन रेगुलेटरी सिस्टम होता है हमारा लिविंग बॉडी का, जो कि हमारी बॉडी का होमोस्टेसिस मेंटेन करने में हेल्प करता है। आता हमारा डिफाइन कीमोटैक्सिस। हमें जो है कीमोटैक्सिस को डिफाइन करना है। इसमें क्या होता है हमारा it is the movement of motile cells और organism to gradient of increasing और decreasing concentration of particular cells. इसमें बेसिकली हमारा क्या होता है, मूवमेंट होती है मोटाइल सेल्स की। हम इसमें जो है हमारा ग्रेडियंट हमारा मैटर नहीं कर सकता, हमारे जो है सेल्स जो है हमारी इंक्रीजिंग कंसंट्रेशन के पास भी हमारा जो है मूव कर सकते हैं और हमारा डिक्रीजिंग कंसंट्रेशन के टूवर्ड्स भी हमारा जो है मूव कर सकते हैं। इसका एग्जांपल्स के थ्रू आप समझिए। इसमें जो होता है हमारा कैंसर सेल्स जो होता है हमारे वो मूव करते हैं। मैलिग्नेंट ट्यूमर जो होता है हमारा, उसमें क्या होता है हमारे जो कैंसर कैंसर सेल्स होते हैं वो हमारे अलग अलग जो है बॉडी पार्ट्स में जाके जो है अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गन्स को अफेक्ट करते हैं। तो यही होता है हमारा कीमोटैक्सिस। आता है हमारा write a short note on acute renal failure. हमें जो है रीनल फेलियर पे हमें जो है एक शॉर्ट नोट देना है। Acute renal failure occur when your kidney suddenly become unable to filter the waste product from the blood. हमारा जो है एक्यूट रीनल फेलियर कब होता है, जब हमारी किडनी जो होती है वो हमारा आ, सही से हमारा जो फिल्टर नहीं कर पाती है हमारे ब्लड को, हमारा बेसिकली वेस्ट प्रोडक्ट को हमारा जो ब्लड से रिमूव नहीं कर पाती है। उस केस में हमारा क्या होता है, level of waste product increases in the body. हमारा जो है लेवल जो होता है हमारा वेस्ट प्रोडक्ट का हमारी बॉडी में ज़्यादा हो जाता है, क्योंकि हमारा वेस्ट प्रोडक्ट जो है हमारा रिमूव नहीं हो पा रहा है, तो इसलिए जो हमारा बॉडी में इकट्ठा होता रहता है और इकट्ठा होते होते जो हमारा लेवल होता है वो हमारा बढ़ जाता है वेस्ट प्रोडक्ट्स का। तो उसी को हम कहते हैं एक्यूट रीनल फेलियर। हम बेसिकली हमारा जो इसमें जो है हमारा किडनी सही से फंक्शन नहीं कर पाती, जिसकी वजह से हमारा जो है वेस्ट प्रोडक्ट रिमूव नहीं हो पाता। क्वेश्चन आता है हमारा डिफाइन सीजोफ्रेनिया। सीजोफ्रेनिया के बारे में बताना है। A disorder that affect the person ability to think, feel, behaviour and clearly and exact cause of schizophrenia is not known. इसमें जो होता है हमारा सिजोफ्रेनिया क्या होता है, हमारा ये जो एक डिसऑर्डर होता है जो कि हमारा पर्सनल की एबिलिटी को, उसकी थिंकिंग पावर को और उसकी फीलिंग्स, इमोशंस और बिहेवियर को जो है अफेक्ट करता है। इसका जो हमारा अभी तक कॉज जो है वो हमारा अननोन है। बेसिकली हमारा इसका जो क्लियर कॉज है वो हमारा बताया नहीं गया, हमारा जो है ढूंढा नहीं जा सका है अभी। आता हमारा डिफाइन नियोप्लाज्म। हमें जो है नियोप्लाज्म को डिफाइन करना है। An abnormal mass of tissue that form when cell growth and divide more than they should die. मतलब ये जो होता है हमारा एबनॉर्मल मास होता है हमारे टिश्यूज़ का, ये जो होता है हमारा कब फॉर्म होता है, जब जो है सेल जो है वो हमारे डिवाइड ज़्यादा तेज़ी से होते हैं, मतलब जितनी तेज़ी से वो मरते नहीं हैं उससे ज़्यादा तेज़ी से जो है वो हमारा डिवाइड होते हैं और हमारे ग्रो होते हैं। इसमें जो होता है हमारा नियोप्लाज्म दो तरीके का होता है, बिनाइन और मलिग्नेंट।
ये होता है हमारा नियोप्लाज्म। बेसिकली हमारा नियोप्लाज्म होता है क्या, हमारा एबनॉर्मल ग्रोथ जो होती है हमारी सेल्स की, abnormal growth of cells. Next question हम देख लेते हैं, discuss the role of xanthine oxidase and in development of gout. हमारा जो जेंथिन ऑक्सीडेज का रोल बताना है। Xanthine oxidase convert xanthine into uric acid, as we know uric acid accumulate in soft tissue and cause gout. हमारा इसमें क्या होता है, हमारा जेंथिन ऑक्सीडेज क्या होता है, हमारा ये एक एंजाइम है जो कि हमारा कन्वर्ट करता है जेंथिन को यूरिक एसिड में। अब ये यूरिक एसिड जो है हमारा जो है एक्यूमुलेट हो जाता है साइनोवियल फ्लूइड्स में, साइनोवियल कैप्सूल जो होता है वहाँ पर जो है एक्यूमुलेट होना स्टार्ट होता है और हमारा एक्यूमुलेट होकर हमारा धीरे धीरे सॉफ्ट टिश्यूज़ में हमारा एक्यूमुलेट होना स्टार्ट हो जाता है और वहाँ पे जो है वो कॉज कर देता है गाउट को। ये बहुत ही पेनफुल होता है, इसमें जो है हमारे जॉइंट जॉइंट्स में पेन होना स्टार्ट हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारा, give a short note on Graves disease. हमें जो ग्रेव्स डिजीज़ में हमें जो शॉर्ट नोट देना है, it is an immune system disorders that result in over production of thyroid hormones. हमारा जो है ग्रेव डिजीज़ में क्या होता है, हमारा ये जो है इम्यून डिसऑर्डर है, इसमें जो होता है हमारा ओवर प्रोडक्शन हो जाता है हमारा थायराइड हार्मोन्स का, इसी को हम कहते हैं ग्रेव डिजीज़। नेक्स्ट हमारा आता है define stroke and haemorrhage. Stroke और हेमरेज को हमें डिफाइन करना है। स्ट्रोक क्या होता है हमारा, a loss of blood flow और to the part of the brain which damage the brain tissue. Basically हमारा ब्रेन में जो हमारे ब्रेन के पार्ट जो है उसमें जो है ब्लड फ्लो सही से नहीं हो पाता, उस जिसकी वजह से हमारा जो है ब्रेन के जो पार्ट्स हैं या टिश्यूज़ हैं वो हमारे डैमेज होना स्टार्ट कर देते हैं, उसी को हम कहते हैं स्ट्रोक। सेकंड आता है हमारा हेमरेज। हेमरेज क्या होता है, a loss of blood from the damage blood vessels, it may be internal और एक्सटर्नल। बेसिकली हमारा हेमरेज क्या होता है, हमारा ब्लड जो हमारा लॉस हो जाता है, बेसिकली हमारा जो है ब्लड वेसल्स है वो डैमेज हो जाती है, जिसकी वजह से हमारा जो ब्लड ब्लड है वो हमारा लीक आउट होना स्टार्ट हो जाता है। इसको ये जो हमारा इंटरनल भी हो सकता है और एक्सटर्नल भी हो सकता है, इसी को हम जो है हेमरेज कहते हैं। अगर हमारा ब्लड जो है हमारा ब्लड जब हमारी ब्लड जो हमारे आर्टरीज या वीन्स हैं जिसको हम ब्लड वेसल्स कहते हैं, वो अगर हमारे ब्रेन में ब्रेक हो जाती है या फिर हमारा डैमेज हो जाती है, जिसकी वजह से हमारा जो ब्रेन में जो है ब्लड रिलीज होना स्टार्ट हो जाता है, उसे हम कहते हैं ब्रेन हेमरेज। तो इसी तरीके से हमारा जो स्ट्रोक और हेमरेज हमारा डिफ्रेंशिएट होता है। नेक्स्ट आता है हमारा discuss underlying causes of development of jaundice. हमारा जो है डेवलपमेंट ऑफ जॉन्डिस, जॉन्डिस के हमारे जो कॉजेज बताने हैं। ये जो होता है हमारा over production of bilirubin due to excessive product breakdown of RBCs, मतलब हमारा जो है ओवर प्रोडक्शन की वजह से हमारा जो है बिलीरुबिन का ओवर प्रोडक्शन हो जाता है, जिसकी वजह से हमारा जो है जॉन्डिस कॉज हो सकता है। नेक्स्ट होता है हमारा लीवर सिरोसिस, लीवर सिरोसिस और लीवर डैमेज और गॉल स्टोन और ट्यूमर, इनकी वजह से हमारा जो है जॉन्डिस जो है वो हमारा कॉज हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारा give the causative agent and sign of leprosy. हमारे जो कॉजिटिव एजेंट बताने हैं Leprosy और साइन एंड सिम्टम्स बताने हैं। कॉजेज क्या होते हैं हमारे, कॉजिटिव एजेंट है हमारा माइकोबैक्टीरियम लेप्रे। कुछ डिजीज़ के जो हमारे कॉजिटिव एजेंट बहुत इंपॉर्टेंट है, जो कि हमारे एग्जाम्स में टू मार्क्स में जरूर पूछे जाते हैं, तो आप इसको जरूर करके जाइएगा। इसका जो हमारा कॉजिटिव एजेंट है माइक्रो माइकोबैक्टीरियम लेप्रे, और इसके हमारे जो है साइन एंड सिम्टम्स क्या होते हैं, हमारे रेड पैचेस होना स्टार्ट हो जाएंगे, रैशेज होगी हमारे स्किन पे, डीकलरेशन हो जाती है स्किन की, और रिड्यूस सेंसेशन, हमारा जो सेंसेशन होता है वो रिड्यूस हो जाता है, और हमारा वेट लॉस होना स्टार्ट हो जाता है। ये कुछ हमारे साइन एंड सिम्टम्स होते हैं Leprosy के। हमारा आता है सेक्शन बी। सेक्शन बी जो होता है हमारा वो होता है टेन मार्क्स का। इसमें जो हमारे तीन क्वेश्चन प्रेजेंट होते हैं, जिसमें से हमें कोई भी दो क्वेश्चन जो है अटैम्प्ट करने होते हैं। इसमें हमारा फर्स्ट क्वेश्चन आ जाता है discuss in detail about pathophysiology of asthma. मतलब अस्थमा के हमारे जो है pathophhysiology को हमें डिटेल में एक्सप्लेन करना है। सबसे पहले हम देख लेते हैं अस्थमा होता क्या है। Asthma is characterized by hyper responsiveness of tracheobronchial smooth muscles to variety of stimulus which result in narrowing of air tube and increase secretion of mucus. इसमें क्या होता है, हमारा बेसिकली हाइपर रिस्पॉन्सिव रिएक्शंस होती है जो कि हमारी ट्रोकियो ब्रोंकल स्मूथ मसल्स की होती है। बेसिकली हमारा जो है ट्रोकियो ब्रोंकल जो हमारी स्मूथ मसल्स होती है वो जो हमारे हाइपर रिस्पॉन्स करना स्टार्ट कर देती हैं स्टिमुलस के प्रति। मतलब कोई भी अगर कोई भी पार्टिकल अगर हमारे ट्रोकियो ब्रोंकल स्मूथ मसल्स के कांटेक्ट में आएगा तो उसके रिस्पॉन्स में हमारा जो है बहुत मतलब हाइपर रिएक्ट करेगी। मतलब उसमें जो हमारा बहुत जल्दी वो जो है कॉन्ट्रैक्शन स्टार्ट हो जाएगी, वो ट्यूब जो है वो नैरो हो जाएगी, पतली हो जाएगी और वहाँ जो है म्यूकस का सिक्रेशन जो है बहुत ज़्यादा हो जाएगा, जिसकी वजह से जो हमारा म्यूकस जो है वो हमारा एक्युमुलेट हो जाता है और हमारा एयर फ्लो होने में ऑब्स्ट्रक्शन होता है। इसी वजह से हमारे जो है अस्थमा में हमारे जो है सांस सही से नहीं आ पाती है। इसके हमारे टाइप्स देख लेते हैं। अस्थमा जो होता है हमारा तीन दो तरीके का होता है, एक्सट्रिंसिक और इंट्रिंसिक। एक्सट्रिंसिक जो होता है हमारा वो एपिसोडिक होता है और हमारा जो हमारा लेस इफेक्टिव होता है, और इंट्रिंसिक जो होता है वो हमारा लॉन्ग लास्टिंग होता है और हमारा जो अस्थमाटाइटिस जो होता है वो हमारा इसका जो होता है इफेक्ट जो होता है वो हमारा ज़्यादा होता है। नेक्स्ट आ जाता है हमारा कॉजेज़। कॉजेज़ बताने हमारे अस्थमा के। इसमें जो होता है हमारा एलर्जेंस की वजह से हो सकता है, मेडिकेशंस लाइक एस्पिरिन और बीटा ब्लॉकर्स, इनकी वजह से भी हमारा अस्थमा कॉज हो सकता है। एयर पॉल्यूटेंट्स, मतलब बहुत सारे जगह अगर आप एयर पॉल्यूटेंट्स के कांटेक्ट में लॉन्ग टाइम से आते हैं तो उसके वजह से भी आपको जो है अस्थमा कॉज हो सकता है। रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन जो है हमारा वायरल रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन, इस केस में भी हमारा अस्थमा कॉज हो सकता है। इंडस्ट्रियल केमिकल्स की प्रेजेंस में भी हमारा जो अस्थमा कॉज हो सकता है और हमारा इमोशनल स्ट्रेस की वजह से भी हमारा जो है अस्थमा कॉज हो सकता है। नेक्स्ट आ जाते हैं pathophysiology ऑफ अस्थमा। Pathophysiology में क्या होता है, हमारा स्मोक डस्ट जो होती है, हमारी पोलन्स जो होते हैं, जब हमारा कॉन्टैक्ट करता है हमारा ट्रोकियो ब्रोंकल स्मूथ मसल से, तब जो होता है हमारा एयरवे जो होता है हमारा इन्फ्लेम्ड होता है, जिसकी वजह से हमारा जो है जब हमारा जो पोलन से या फिर हमारा डस्ट पार्टिकल जो है वो हमारा एयर पाइप में जाएगा, जिसकी वजह से हमारा एयर पाइप जो होता है वो हमारा इन्फ्लेम हो जाता है और हमारा जो है म्यूकस सिक्रेशन जो होता है वो हमारा इंक्रीज हो जाता है, जिसकी वजह से हमारा ब्रीथिंग जो होती है वो हमारी डिक्रीज हो जाती है, ब्रीथिंग रेट डिक्रीज हो जाएगा। इसकी वजह से हमारा जो है ये जो होता है हमारा थोड़ा एक्यूट होता है जब, बट ये जो हमारा सेवियर उस केस में हो जाता है जब हमारे पहले से जो हमारा एयरवे जो है हमारा इन्फ्लेम्ड हो, तब जो हमारा अगर एंटीजन अगर आ गया, या एंटीजन क्या है यहाँ पर हमारा डस्ट पार्टिकल या फिर हमारा कोई भी पोलन्स, पोलन ग्रेन जो होते हैं वो हमारा एलर्जी कॉज करते हैं और बेसिकली हमारा ये जो है डस्ट एलर्जी भी कॉज करते हैं।
इसमें जो होता है हमारा एंटीजन जब हमारा इन्फ्लेम्ड एयरवे से हमारा जब कांटेक्ट होएगा, मतलब इन्फ्लेम्ड एयरवे क्या है हमारा, इसमें पहले से ही हमारा जो है इन्फ्लेमेशन है, इस जब इनके कांटेक्ट में आएगा तब जो हमारा एंटीजन एंटीबॉडी रिएक्शन स्टार्ट हो जाती है। और एंटीजन एंटीबॉडी रिएक्शन जो होती है वो हमारी इन्फ्लेमेशन को बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ कर देगी और इसमें जो है हमारा कॉन्ट्रैक्शन भी इंक्रीज़ होएगी, जिसकी वजह से हमारा जो ब्रोंकोस्पाज्म हो जाता है। इसको हम जो है अस्थमा अटैक भी कहते हैं। इसमें जो आता है ब्रोंक्योल्स जो होती है वो बहुत ज़्यादा कंस्ट्रिक्ट हो जाती है, मतलब वो बहुत ज़्यादा पतली हो जाती है, जिसको हम जो है अस्थमा अटैक कहते हैं। इसमें जो हमारे सडनली जो है हमारा सांस आना रुक जाती है। फिर इसमें जो होता है हमारा जो हम ड्रग्स लेते हैं, इनहेल ड्रग्स लेते हैं, जिसकी वजह से हमारा जो पैसेज होता है वो हमारा जो हमारे स्मूथ मसल होती है वो रिलैक्स हो जाती है, जिसकी वजह से हमारा जो पेशेंट होता है वो वापस नॉर्मल कंडीशन में आ जाता है। इसमें हमारे सिम्टम्स देख लेते हैं, साइन एंड सिम्टम्स। इसमें क्या होता है हमारा शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ, ब्रीथ इसमें क्या होता है हमारा शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ हो जाती है, हमारी टैकीकार्डिया हो जाता है, कंस्ट्रक्शन हो जाती है हमारी चेस्ट में, स्नीजिंग होगी, लॉस ऑफ कॉन्शियसनेस होगा, रेस्पिरेटरी अरेस्ट हो सकता है या फिर हमारी डेथ भी हो सकती है, इन्फ्लेमेशन हो सकती है हमारे चेस्ट रीजन में। नेक्स्ट आता है हमारा डायग्नोसिस। डायग्नोसिस कैसे करते हैं, हमारा स्पायरोमेट्री जो हमारा एक एपरेटस होता है उसकी हेल्प से हम जो है डायग्नोस कर सकते हैं अस्थमा को, और हमारा F E N O test होता है हमारा, उसकी हेल्प से भी हम अस्थमा को डायग्नोस कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारा write descriptive note on C H F and angina. हमें जो है C H F congestive heart failure पे और हमारा एंजाइना पे, दोनों पे हमारा जो है एक नोट लिखना है। सबसे पहला आ जाता है हमारा congestive heart failure, C H F देख लेते हैं हम। Heart loss ability to pump blood to the tissue which arrest which result in low blood supply to the tissue, insufficient supply of oxygen and nutrition to the function properly. Basically हमारा क्या होता है, हमारा इसमें सी एच एफ में कंजस्टिव हार्ट फेलियर में क्या होता है, हमारा जो हार्ट होता है वो सही से ब्लड को जो है हमारा सप्लाई नहीं कर पाता है टिश्यू तक, जिसकी वजह से हमारा टिश्यू में जो होता है हमारा ऑक्सीजन की डिफिशियंसी हो जाती है और हमारा न्यूट्रिएंट्स की भी डिफिशियंसी हो जाती है, जिसकी वजह से हमारा जो जो टिश्यू है वो भी हमारा सही से फंक्शन नहीं कर पाएंगे। इसके हमारे कॉजेज़ देख लेते हैं। ये जो होता है हमारा हाइपरटेंशन की वजह से होता है, कोरोनरी आर्टरी डिजीज़ की वजह से होता है, हार्ट वेल्व डिजीज़ की वजह से होता है, अल्कोहलिज्म की वजह से होता है और हमारा स्मोकिंग की वजह से होता है। इसकी हम pathophysiology देख लेते हैं। इसमें जो होता है हमारा सिस्टोलिक डिसफंक्शन होता है। इसमें क्या होता है हमारा वेंट्रिकल्स की कॉन्ट्रैक्शन जो होती है वो हमारी रिड्यूस हो जाती है, मतलब बेसिकली हमारा हार्ट जो है वो हमारी वेंट्रिकल्स की कॉन्ट्रैक्शन नहीं कर पा रहा है, जिसकी वजह से हमारा जो स्ट्रोक वॉल्यूम है वो भी डिक्रीज हो जाएगी और हमारा हार्ट पे वर्कलोड इंक्रीज हो जाता है, जिसकी वजह से हमारा हार्ट फेलियर हो सकता है। सेकंड आती है हमारी डायस्टोलिक डिसफंक्शन। डायस्टोलिक डिसफंक्शन में क्या होता है हमारा वेंट्रिकल जो होते हैं वो हमारे स्टिफ हो जाते हैं। इसमें जो होता है हमारा इसमें भी स्ट्रोक वॉल्यूम जो होती है वो हमारी डिक्रीज हो जाएगी। हार्ट का जो हमारा लोड होता है, जब हमारे स्ट्रोक वॉल्यूम जो हमारी डिक्रीज होगी, जिसकी वजह से हमारा जो हार्ट का जो लोड होता है वो हमारा इंक्रीज हो जाएगा और इसमें जो होता है हमारा कंजस्टिव हार्ट फेलियर जो है हमारा कॉज होता है। नेक्स्ट आ जाती है हमारी एंजाइना। एंजाइना में क्या होता है हमारा, it is a type of chest pain cause by reduce blood flow to the heart. ये जो होता है हमारा एक मतलब एक तरह से हमारा जो है चेस्ट पेन होता है, जो कि हमारा कब होता है, जब हमारा जो ब्लड फ्लो होता है हमारा हार्ट को सही से नहीं मिल पाता। मतलब इसमें क्या होता है, हमारा हार्ट को सही से ब्लड फ्लो नहीं हो हो पा रहा है, मतलब हार्ट को जो है ऑक्सीजन सप्लाई नहीं हो रही, हार्ट को जो है ब्लड फ्लो ब्लड फ्लो नहीं हो पा रहा है, जिसकी वजह से हमारा जो है एंजाइना कॉज होता है। बेसिकली हमारा इसमें क्या होता है, हमारा ये जो हमारा चेस्ट पेन होता है जो कि हार्ट को सही से ब्लड ना मिलने की वजह से होता है। Angina is a symptoms और of a coronary artery disease. ये जो होता है हमारा सिम्टम्स होता है एंजाइना कोरोनरी आर्टरी डिजीज़ का। Pain mostly occur behind the sternum. हमारा जो स्टर्नम होती है जस्ट उसके बैक साइड पे जो हमारा पेन स्टार्ट हो जाता है उसे हम कहते हैं एंजाइना। इसके जो हमारे कॉजेज क्या होता है, हमारा एक्सेसिव एक्सरसाइज, हमारा एक्सरसाइज की वजह से हो सकता है, एनीमिया की वजह से हो सकता है, narrowing of coronary artery disease, जब हमारी कोरोनरी कोरोनरी आर्टरी जो होती है वो हमारी नैरो हो जाएगी, उस केस में हमारा जो है एंजाइना कॉज हो सकता है। हाइपरट्रॉफी के केस में हो सकता है। Heavy metal heavy meal at night, हमारा जो हैवी मील जब हम रात को जब ज़्यादा हैवी खाना खा के सोते हैं तो उस केस में हम हमारा जो है एंजाइना कॉज हो सकता है। या फिर हमारा जो है हाइपर कोलेस्ट्रीमिया, इस केस में भी हमारा जो है एंजाइना कॉज हो सकता है। तो ये हमारे कुछ कॉजेज़ हैं जिसकी वजह से हमारा एंजाइना कॉज होता है। नेक्स्ट हमारा आता है pathophhysiology ऑफ एंजाइना। इसमें क्या होता है, हमारा जो नैरोइंग ऑफ आर्टरी होती है, सबसे पहले हमारी जो आर्टरी जो होती है वो हमारी नैरो होना स्टार्ट हो जाती है, जिसकी वजह से हमारा ब्लड फ्लो जो है वो हमारा डिक्रीज हो जाएगा। अब ब्लड फ्लो डिक्रीज हो जाता है तो हमारी ऑक्सीजन की जो डिमांड होती है वो हमारी ज़्यादा बढ़ जाएगी, क्योंकि हमारा जो है ब्लड फ्लो, हमारी जो ऑक्सीजन की डिमांड है वो तो कंटिन्यूस उतनी ही है, बट हमारा जो ब्लड फ्लो कम हो रहा है, जिसकी वजह से हमारी जो न्यूट्रिशन, जो हमारी ऑक्सीजन है वो हमारे टिश्यू तक कम पहुंच पा रहा है, या फिर हमारा जो हार्ट टिश्यू है उसके उस मतलब हार्ट टिश्यू के पास हमारा जो ऑक्सीजन कम पहुंच पा रहा है, जिसके वजह से जिसके वजह से हमारा जो है ऑक्सीजन की जो डिमांड है वो हमारी इंक्रीज़ हो रही है, जिसकी वजह से हमारा जो है मेटाबो एनारोबिक मेटाबॉलिज्म जो है वो हमारा स्टार्ट हो जाता है। एनाबॉलिक मेटाबॉलिज्म में जो होता है हमारा लैक्टिक एसिड का प्रोडक्शन होता है, और लैक्टिक एसिड जब प्रोड्यूस होगा तो वहाँ वहाँ हमारा हमारा जो है कार्डियक मसल्स में हमारे डिपॉजिट होना स्टार्ट हो जाता है। जैसे जैसे हमारा लैक्टिक एसिड का डिपोजिशन इंक्रीज होता रहता है, वैसे वैसे हमारा जो मायो मायोकार्डियल नर्व्स फाइबर्स होती है उसमें इरिटेशन कॉज होती है, जो कि हमारा एंजाइना कॉज करवाती है। बेसिकली हमारा जैसे हमारा जैसे जैसे लैक्टिक एसिड का डिपोजिशन ज़्यादा होगा उतना ही जो हमारा नर्व फाइबर्स में जो हमारी इरिटेशन ज़्यादा होगी, और जितनी हमारी इरिटेशन ज़्यादा होगी उतना ही जो है हमारा हार्ट में पेन होगा, और उस हार्ट के पेन को हम कहते हैं एंजाइना। तो ये थी हमारी pathophhysiology ऑफ एंजाइना। उम्मीद है आपको ईजिली समझ आ गई होगी। क्वेश्चन आता है हमारा elaborate the pathway of cellular apoptosis. हमारा जो सेलुलर एपोप्टोसिस है उसका पाथवे इलेबोरेट करना है हमें। इसमें क्या होता है, हमारा प्रोग्राम सेल डेथ होती है इसमें, मतलब बेसिकली हमारा जो ह्यूमन बॉडी का जो सिस्टम है वो हमारा जानबूझ के किसी सेल को जो है डेथ कर रहा है, उसे हम कहते हैं एपोप्टोसिस।
इसमें जो होता है हमारा कोई भी इन्फ्लेमेशन कॉज नहीं हो पाती और ये जो हमारा एक्टिव प्रोसेस होता है, इसके हमारे कुछ एग्जांपल्स दे रखे हैं। एम्ब्रियोजेनेसिस, इसमें भी हमारा एपोप्टोसिस होता है, जब हमारा फर्टिलाइजेशन हो जाता है, जाइगोट फॉर्मेशन हो जाता है। जाइगोट के बाद जो हमारा एम्ब्रियो फॉर्म होता है, एम्ब्रियो के बाद जो हमारा जब हमारा जो है फीटस फॉर्म होगा तो हमारा जो है उसके ऑर्गन के फॉर्मेशन होता है। ऑर्गन्स को जो हमारा प्रॉपर शेप देने की वजह से जो हमारा एक्स्ट्रा सेल्स भी कुछ फॉर्म हो जाते हैं, उन सेल्स का जो हमारा डेथ जो हमारा होता है वो हमारा एपोप्टोसिस की हेल्प से ही होता है। एपोप्टोसिस की थ्रू ही जो हमारा एक्स्ट्रा सेल्स जो होते हैं उनको हम डेथ कॉज करा देते हैं और जो हमारा जो ऑर्गन होता है वो हमारा प्रॉपर शेप का होता है। सेकंड एग्जांपल आता है हमारा hormone dependent tissue. Hormone dependent tissue में क्या होता है हमारा, जैसे जो हमारी फीमेल रिप्रोडक्टिव साइकिल होती है वो भी हमारा उसमें भी एपोप्टोसिस का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। जैसा कि हमारा एंडोमेट्रियम होती है, लाइनिंग होती है, यूटेराइन लाइनिंग, उसमें जो होता है हमारा प्रोजेस्ट्रॉन और एस्ट्रोजन जो होता है वो हमारा हार्मोन होता है जो कि हमारा मेंटेन करता है एंडोमेट्रियम लाइनिंग को। तो इसमें भी हमारा एपोप्टोसिस होता है। आफ्टर 28 डेज जो हमारी ये जो हमारी लाइनिंग होती है वो हमारी डिग्री मतलब ब्रेक डाउन हो जाती है और वन बाय वन जो है इसमें भी हमारा एपोप्टोसिस कॉज होता है और वन बाय वन वो जो है हमारी रिलीज आउट हो जाती है हमारी बॉडी से। थर्ड आता है हमारा W B C formation. W B C formation में भी हमारा जो एपोप्टोसिस का रोल है। Some lymphocytes are self reactive so it is necessary to recognise. इसमें कि हमारे डब्ल्यू बी सी फॉर्मेशन में क्या होता है, हमारे इसमें जो हमारे फॉर्मेशन के दौरान कुछ लिम्फोसाइट्स होते हैं वो हमारे सेल्फ रिएक्टिव हो जाते हैं, मतलब वो हमारे ही सेल्स को जो है हमारे किल करना स्टार्ट कर देते हैं, जिसको हमारा जो है रिकॉग्नाइज करना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। और हमारा जो है इन सेल्फ रिएक्टिव डब्ल्यू बी सी को हम जो है रिकॉग्नाइज करते हैं और उसको जो हम किल कर देते हैं with the help of apoptosis process. तो बेसिकली हमारा यही होता है। इसका आ जाता है हमारा मैकेनिज्म ऑफ एपोप्टोसिस। हमें जो है हम एपोप्टोसिस का मैकेनिज्म भी एक्सप्लेन करना है। इसमें जो होता है हमारा एपोप्टोसिस के दो पार्ट्स आते हैं हमारे। फर्स्ट आता है हमारा इनिशिएशन, सेकंड आता है हमारा एग्जीक्यूशन। इनिशिएशन के फर्दर दो पार्ट्स होते हैं, फर्स्ट आता है हमारा इंट्रिंसिक पाथवे और सेकंड आता है हमारा एक्सट्रिंसिक पाथवे। इंट्रिंसिक पाथवे में जो होता है हमारा कैस्पेज नाइन एंजाइम जो होता है वो हमारा एक्टिवेट होता है। एक्सट्रिंसिक पाथवे में हमारा कैस्पेज एट एंजाइम जो होता है वो हमारा एक्टिवेट होता है। सेकंड आता है हमारा एग्जीक्यूशन। एग्जीक्यूशन में हमारा जो है कैस्पेज थ्री, सिक्स और सेवन हमारा जो है एक्टिवेट हो जाता है। चलिए इसमें देख लेते हैं इसमें होता क्या है। सबसे पहले आता है इंट्रिंसिक पाथवे। इंट्रिंसिक पाथवे में क्या होता है हमारे यहाँ जो है कुछ एंजाइम्स है जिसको हमने डिटेल में यहाँ जो है उनका फंक्शन बता रखा है। बी ए एक्स और बी ए एक्स और बी ए के, ये जो होता है हमारा पोर्स का फॉर्मेशन करते हैं हमारे माइटोकॉन्ड्रिया में, और बी सी एल टू जो होता है वो हमारा प्रिवेंट करता है फॉर्मेशन में, मतलब प्रिवेंट करता है लीकेज को माइटोकॉन्ड्रिया में, और हमारा साइटोक्रोम्स जो है वो हमारा ब्रेक करता है ग्लूकोज को और प्रोड्यूस करता है एनर्जी को। बेसिकली हमारे ये इंपॉर्टेंट है, ये जो हमारे इस प्रोसेस में हमें जो है आएंगे तो उनके बारे में देखना था। फर्स्ट आता है हमारा इंट्रिंसिक पाथवे। इंट्रिंसिक पाथवे में क्या होता है हमारा when cell come under the stress condition, हमें जो है सेल जो हमारा एंट्री स्ट्रेस कंडीशन में आता है उस केस में हमारा जो है डीएनए जो है रिकॉग्नाइज करता है स्ट्रेस को, और उसमें जो होता है हमारा सेल जो होता है प्रोसेस करता है, हमारा डीएनए जो हमारा स्टार्ट करता है सेल डेथ की प्रोसेस को।
वरना अगर डीएनए अगर सेल डेथ की सेल डेथ ना करवाए तो उस केस में हमारा जो है सेल में जो है म्यूटेशन हो जाती है और ये जो हमारा सेल जो है डेवलप हो सकता है कैंसरस सेल्स में। तो इसलिए जो हमारा उस केस में हमारा इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट हो जाता है हमारा सेल को डेथ करवाना। So DNA stop formation of B C L two which seal the mitochondria. DNA जो होता है हमारा स्टॉप कर देता है बी सी एल टू की फॉर्मेशन को, जो कि हमारा बी सी एल टू क्या कर रहा था, हमारी ये जो है माइटोकॉन्ड्रिया की लीकेज को प्रिवेंट करता है। तो ये जो हमारा स्टॉप कर देगा बी सी एल टू को, जिसकी वजह से हमारा जो बी सी एल टू अब जो है माइटोकॉन्ड्रिया की जो है लीकेज को प्रिवेंट नहीं कर पाएगा। नेक्स्ट आ जाता है हमारा and increase the formation of BAX and BAK which are apoptosis. Basically हमारा जो बी सी एल टू की फॉर्मेशन को रिड्यूस कर देगा और हमारा जो बैक और बैक्स जो है ये दोनों एंजाइम क्या कर, ये दोनों क्या कर रहे थे हमारे, ये जो हमारे पोर्स फॉर्म कर रहे थे हमारे माइटोकॉन्ड्रिया में। ये जो हमारा माइटोकॉन्ड्रिया में पोर्स का फॉर्मेशन करेंगे, बेसिकली हमारा ये जो है लीकेज जो है हमारी स्टार्ट करा देंगे माइटोकॉन्ड्रिया में। इनका जो फॉर्मेशन होता है बैक्स और बैक का फॉर्मेशन को जो है हमारा इंक्रीज कर देता है डीएनए। फिर जो होता है हमारा साइटोकॉन साइटोक्रोम सी, साइटोक्रोम सी जो होता है वो हमारा लीक आउट हो जाता है साइटोप्लाज्म में। मतलब बेसिकली हमारा साइटोक्रोम सी जो है वो हमारा ग्लूकोज को ब्रेक डाउन करके एनर्जी का फॉर्मेशन कर रहा था माइटोकॉन्ड्रिया में। आप सभी को पता है एनर्जी जो है वो हमारी माइटोकॉन्ड्रिया में ही फॉर्म होती है। अब ये जो हमारा माइटोकॉन्ड्रिया की वॉल्स में जो है वो हमारे पोर्स हो गए हैं, मतलब उसमें छेद हो गए हैं, जिसकी वजह से हमारा जो है अब साइटोक्रोम सी जो है वो हमारा माइटोकॉन्ड्रिया से लीक आउट हो गया, मतलब बाहर की तरफ आ चुका है, हमारा साइटोप्लाज्म में आ गया है। माइटोकॉन्ड्रिया से साइटोप्लाज्म में आ जाता है साइटोक्रोम सी। नेक्स्ट आ जाता है हमारा एक्सट्रिंसिक पाथवे। इंट्रिंसिक पाथवे में क्या होता है, हमारा एपोप्टोसिस रिसेप्टर जो होते हैं, जिनको हम डेथ रिसेप्टर भी कहते हैं, वो हमारे हर सेल पे प्रेजेंट होते हैं। If death ligand come and attach with receptors, हमारा जो इसमें जो होता है हमारा डेथ लिगेंड जो होता है वो हमारा आ जाता है और हमारे इन रिसेप्टर्स डेथ रिसेप्टर्स के साथ आके अटैच हो जाता है, जो कि हमारा कैस्पेज एट को एक्टिवेट कर देता है। अब कैस्पेज एट तो एट को हमारे जब एक्टिवेट हो जाएगा तब जो हमारा एपोप्टोसिस ओकर हो जाएगी, मतलब सेल डेथ होना स्टार्ट हो जाएगी। फिर हमारा लास्ट स्टेप आता है एग्जीक्यूशन का। एग्जीक्यूशन का में क्या होता है हमारा इंट्रिंसिक और एक्सट्रिंसिक पाथवे। इंट्रिंसिक पाथवे जो होता है हमारा कैस्पेज नाइन को एक्टिवेट करता है और एक्सट्रिंसिक पाथवे जो है हमारा कैस्पेज एट को एक्टिवेट करता है। ये दोनों करवा के हमारा जो है एक्टिवेट कर देते हैं कैस्पेज थ्री सिक्स और सेवन को। और कैस्पेज थ्री सिक्स सेवन जो होते हैं वो हमारे एंडो एंडोन्यूक्लियस एंजाइम जो होते हैं उनको जो है एक्टिवेट कर देते हैं। और जब हमारा एंडोन्यूक्लियस एंजाइम जो है एक्टिवेट हो जाएगा वो जो हमारा डीएनए को डिसॉल्व कर देगा, और जब डीएनए ही हमारा डिसॉल्व हो जाएगा तो हमारा सेल डेथ जो होती है वो हमारी कंप्लीट हो जाती है। तो यही होता है हमारा एपोप्टोसिस में। इसका मैकेनिज्म जो है बहुत ईजी है, आप अगर पॉइंट टू पॉइंट करेंगे तो आप इजीली याद कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है हमारा सेक्शन सी। सेक्शन सी जो है वो हमारा सेवन मार्क्स का है। इसमें हमारा फर्स्ट क्वेश्चन आता है give the pathophysiology of tuberculosis. हमें जो है ट्यूबरक्लोसिस की pathophysiology बतानी है। ये जो होता है हमारा इन्फेक्शियस डिजीज होती है कॉज बाय माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस। ये जो हमारा ट्यूबरक्लोसिस जो हमारा पॉजिटिव एजेंट होता है उसकी वजह से हमारा जो ट्यूबरक्लोसिस कॉज होती है। ये बेसिकली इसमें क्या होता है हमारा लंग्स इन्फेक्ट होता है। इसमें हमारी pathophysiology pathophysiology हमारी यहाँ दे रखी है, वो आप पढ़ लीजिएगा।
नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन आता है explain the pathophysiology of diabetes. हमें जो है डायबिटीज़ की pathophysiology बतानी है। It is a type of endocrine disorder. ये जो होता है हमारा डायबिटीज़ जो होता है एंडोक्राइन डिसऑर्डर होता है एक तरीके का, in which body does not control the amount of glucose in the blood, जिसमें हमारी बॉडी जो हमारी कंट्रोल नहीं कर पाती हमारा अमाउंट ऑफ ग्लूकोज, मतलब हमारा जो ग्लूकोज लेवल होता है हमारा ब्लड का उसको कंट्रोल नहीं कर पाती है। And kidney make the large amount of urine, और हमारा किडनी जो होता है हमारा ज़्यादा अमाउंट में जो है हमारी यूरिन का प्रोड्यूस करने लग जाती है। तो बेसिकली हमारा यही होता है डायबिटीज़ में। इसकी pathophysiology देख लेते हैं। इसमें जो होता है हमारा जेनेटिक फैक्टर्स होता है जो कि हमारा इंसुलिन की सिक्रेशन और इंसुलिन की सेंसिटिविटी को हमारा जो है इफेक्ट करता है, जिसकी वजह से हमारा हाइपरग्लाइसीमिया हो जाता है। इसमें जो होता है हमारा सेकंड इफेक्ट, सेकंड कॉज आ जाता है हमारा अनहेल्दी लाइफस्टाइल। अनहेल्दी लाइफस्टाइल में क्या होता है हमारा विसरल ओबेसिटी, मतलब ओबेसिटी भी जो है हमारा कॉज करती है हमारी डायबिटीज़ को। इसमें इसकी वजह से हमारा जो है इंसुलिन की सेंसिटिविटी कम हो जाती है और इंसुलिन की सेंसिटिविटी अगर रिड्यूस हो जाएगी तो उसके केस में हमारा जो है हाइपरग्लाइसीमिया हो जाता है। इसी तरीके से हमारा जो है इंक्रेटिन केमिकल्स होते हैं जो कि हमारा इंसुलिन की सिक्रेशन को कम कर देते हैं, जिसकी वजह से हमारा जो है हाइपर ग्लाइसीमिया जो है हमारा कॉज हो जाता है। बेसिकली हमारा जो है इंसुलिन की सिक्रेशन और इंसुलिन की सेंसिटिविटी यही रिड्यूस हो जाती है, क्योंकि हमारा जो इंसुलिन होता है वही हमारा जो है रेगुलेट करता है ब्लड शुगर लेवल को। बेसिकली हमारा जो हमारा ब्लड शुगर लेवल को कम करता है, और जब इंसुलिन ही नहीं होगा तो हमारा ब्लड शुगर लेवल जो है बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो जाता है, जिसको हम कहते हैं हाइपर ग्लाइसीमिया। नेक्स्ट आता है हमारा elaborate the pathway involve in the development of depression. हमारा कौन सा पाथवे जो है हमारा डिप्रेशन को कॉज कराता है, उसका डेवलपमेंट कैसे होती है, उसके बारे में हमें लिखना है। Depression is mental health disorder, मतलब डिप्रेशन जो होता है वो हमारा मेंटल हेल्थ डिसऑर्डर है। It is mood disorder characterize by persistent low mood. ये जो होता है हमारा मूड डिसऑर्डर है जो कि हमारा करेक्टराइज कर सकते हैं हम इसको, मतलब इसको पहचान सकते हैं जब हमारा कंटिन्यूसली लो मूड रहे, मतलब मूड जो हमारा डिप्रेस रहे, मतलब सैड मूड रहे, feeling of sadness and low interest, हमारा जो इंटरेस्ट जो है वो हमारा लॉस हो जाता है और हमारा सैडनेस वाली फीलिंग आती है कंटिन्यूस। अगर लॉन्ग टाइम में अगर ये आ रही है तो उसे हम कहते हैं depression. It affect the person behaviour, mood, way of thinking and way of react. हमारा ये जो है हमारा पर्सन के बिहेवियर को अफेक्ट करता है, मूड को इफेक्ट करता है, थिंकिंग पावर को इफेक्ट करता है और उसके रिएक्शन किस तरीके से वो जो है रिएक्ट कर रहा है आपकी बातों पे, उसको जो है इफेक्ट करता है हमारा डिप्रेशन। आ जाता है नेक्स्ट हमारा आ जाता है कॉजेज ऑफ डिप्रेशन। इसमें जो होता है हमारे जेनेटिक फैक्टर्स होते हैं, क्रॉनिक पेन होता है, पर्सनैलिटी होती है हमारी, bad events, financial pressure, sleep and hormonal disease. ये कुछ कॉजेज होते हैं जो कि हमारा कॉज करते हैं डिप्रेशन को। नेक्स्ट आता है हमारा pathophysiology ऑफ डिप्रेशन। Pathophysiology में क्या होता है, exact pathophysiology is unknown but hypothesis is monoamine deficiency. मतलब बेसिकली हमारा जो है, जो हमारी एग्जैक्ट pathophysiology होती है हमारी डिप्रेशन की, वो हमारी अभी तक अननोन है, बट हम जो है हाइपोथेसिस जो होती है हमारी वो है, उसमें हमारा क्या होता है, हमारा मोनोअमीन डिफिशियंसी, हमारा जो मोनोअमीन होता है उसकी हमारी डिफिशियंसी हो जाती है हमारी बॉडी में, अब इसका मोनोअमीन्स कौन से होते हैं हमारे, जैसे हमारा नॉन एपिनेफ्रिन हो गया, सेरोटोनिन हो गया, डोपामिन हो गया, ये वो हार्मोन्स है जो कि हमारा मूड को रेगुलेट करते हैं। अगर उनकी डिफिशियंसी हो जाएगी तो उस केस में हमारा जो है डिप्रेशन कॉज हो जाता है। इसमें जो होता है हमारा dietary restrictions of L tryptophan and amino acid that precursor of serotonin. Basically हमारा डाइटरी रिस्ट्रिक्शन हो जाता है, उसकी वजह से भी हमारा जो हो सकता है डिप्रेशन। अगर हम लंबे टाइम तक हमारा जो है एल ट्रिप्टोफैन का इंटेक ना करें या फिर हमारा जो है जो भी हमारा प्रिकर्सर्स होते हैं सेरोटोनिन के या फिर हमारे डोपामिन्स के, अगर उनका इंटेक ना करें तो उस केस में हमारा जो होता है डिप्रेशन कॉज होने के चांसेस होते हैं। क्योंकि हमारे जब प्रिकर्सर जो भी प्रिकर्सर्स क्या होते हैं हमारे, जैसे हमारा सेरोटोनिन है, सेरोटोनिन हमारा किससे प्रोड्यूस हो रहा है, किस मतलब कंपाउंड से प्रोड्यूस हो रहा है, उसे हम कहते हैं प्रिकर्सर। मतलब जिस कंपाउंड से हमारे जो है ये डोपामिन, सेरोटोनिन और नॉर एपिनेफ्रिन ये जो हमारे प्रोड्यूस होते हैं बॉडी में, अगर उनका जो हमारा इंटेक हम कम कर देंगे तो जिसकी वजह से हमारा जो है ये तीनों चीज़ें जो हम प्रोड्यूस नहीं हो पाएगी, जिसकी वजह से हमारा जो है मूड डिसऑर्डर हो सकता है। Researchers believe that imbalance in serotonin level may influence mood. मतलब रिसर्चर्स जो हैं वो बिलीव करते हैं कि अगर हमारा सेरोटोनिन का लेवल इम्बैलेंस हो जाता है तो उस केस में हमारा जो है मूड जो है हमारा इन्फ्लुएंस हो सकता है, मतलब डिप्रेशन कॉज हो सकता है। इसमें बेसिकली हमारा आप जानते होंगे अगर आप जो है रात को अगर डेली टाइम से ना सोए तो उस केस में हमारा जो सेरोटोनिन लेवल जो है वो हमारा वो हमारा इम्बैलेंस हो जाता है, जिसकी वजह से जो हमारा पर्सन होता है वो हमारा जो है मतलब चिड़चिड़ा हो जाता है और बेसिकली उसका जो मूड होता है वो हमारा फ्लक्चुएट होता रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारा define ulcer, explain the process of ulcer development. हमें जो है अल्सर को डिफाइन करना है और अल्सर हमारे जो कैसे डेवलप होते हैं उनके बारे में लिखना है। Ulcer an open sore on an external और internal surface of the body cause by break in skin और mucous membrane which fail to heal. मतलब बेसिकली हमारा अल्सर होता है कि हमारा जब म्यूकस मेम्ब्रेन या फिर हमारा जो स्किन होती है वो हमारी ब्रेक हो जाती है और वो हमारी हील नहीं हो पाती, मतलब वो वापस हमारी जो है सही नहीं हो पाती, उसे हम कहते हैं अल्सर। ये बेसिकली हमारे जो इंटरनल भी हो सकते हैं और हमारे एक्सटर्नल सरफेस पे भी हो सकते हैं। नेक्स्ट हमारी आती है pathophysiology. Pathophysiology of acute peptic ulcer is not known clearly but mucosal erosion occur due to trauma और tumour which cause stress ulcer. Basically हमारा pathophysiology ऑफ एक्यूट अल्सर क्या होती है हमारी, ये जो हमारी क्लियरली नॉन नहीं है, मतलब अभी तक हम जो है पता नहीं लगा पाए हैं pathophysiology of acute peptic ulcers. ये बेसिकली हम जो है अंदाज़ा लगाते हैं कि बेसिकली हमारा जो है म्यूकोसल इरोजन हो जाती है जो कि हमारा होती है ट्रॉमा या फिर हमारे ट्यूमर्स की वजह से हमारा म्यूकोसल इरोजन हो जाती है, जिसकी वजह से हमारा जो है स्ट्रेस अल्सर कॉज होते हैं। नेक्स्ट आता है स्ट्रेस अल्सर। स्ट्रेस अल्सर होते क्या हैं? Due to depletion of gastric mucosa barrier which cause attack of acid and pepsin. Basically हमारा जो हमारा इसमें क्या होता है डिप्लीशन हो जाता है गैस्ट्रिक म्यूकोसा, मतलब गैस्ट्रिक लाइनिंग जो होती है हमारी म्यूकोसल लाइनिंग जो होती है वो जो है हमारी ब्रेक हो जाती है, जिसकी वजह से हमारा जो है एसिड जो है वो हमारा अटैक कर अटैक होता है एसिड का और पेप्सिन का जो हमारा अटैक होता है डायरेक्ट सेल के साथ, जो कि हमारे इरिटेशन कोज करते हैं। तो यही होता है हमारा अल्सर्स में।
नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन आता है discuss thalassemia and sickle cell anaemia. हमारे थैलेसीमिया और सिकल सेल एनीमिया के बारे में लिखना है। थैलेसीमिया क्या होता है, हमारा इनहेरिटेड ब्लड डिसऑर्डर्स होते हैं जो कि हमारा कैरेक्टराइज होते हैं एबनॉर्मल हीमोग्लोबिन प्रोडक्शन। हमारा जो है हीमोग्लोबिन का प्रोडक्शन जो होता है वो हमारा एबनॉर्मल होना स्टार्ट हो जाता है, उसी को हम कहते हैं थैलासीम थैलेसीमिया। और ये जो होता है हमारा इनहेरिटेड इन नेचर होता है, result in large number of RBCs being destroyed which lead to anaemia. इसमें जो होता है हमारा बहुत सारे लार्ज नंबर ऑफ आरबीसीज जो होते हैं वो हमारे डिस्ट्रॉय होना स्टार्ट हो जाते हैं, जिसकी वजह से हमारा जो है बॉडी में एनीमिया कॉज हो जाता है, उसी को हम कहते हैं थैलेसीमिया। इसके कॉजेज देख लेते हैं। इसमें जो होता है हमारा म्यूटेशन हो जाती है डीएनए में, या फिर हमारा डिफेक्ट आ जाता है जीन्स में that helps to control production of alpha and beta globulins. मतलब जो हमारे अल्फा और बीटा ग्लोबुलिन को प्रोड्यूस कर रहे थे उन जीन में जो हमारा डिफेक्ट आना स्टार्ट हो जाता है, या फिर हमारे डीएनए में जो है म्यूटेशन हो जाती है, उसके वजह से हमारा जो है थैलेसीमिया कॉज होता है। नेक्स्ट आ जाती है हमारी pathophysiology of thalassemia. Pathophysiolo pathophysiology of thalassemia को समझने से पहले आप जो है ये समझिए, जब आपको जो है आरबीसी प्रोडक्शन होता है उसके लिए जो हमारा दो चेन का जो हमारा एसेंशियल होता है होना, हमारा जो बीटा ग्लोबुलिन चेन जो होती है वो और हमारा अल्फा ग्लोबुलिन चेन जो होती है, इन दोनों का जो हमारा यूज़ होता है आरबीसी प्रोडक्शन में। इसमें जो होता है हमारा थैलेसीमिया कब कोज होता है, जब हमारा जो बीटा ग्लोबुलिन चेन जो होती है वो हमारी एबसेंट होती है और हमारा अल्फा ग्लोबुलिन चेन जो होती है वो हमारी ज़्यादा मात्रा में प्रेजेंट होती है। उस केस में हमारा क्या होता है, प्रेसिपिटेशन हो जाता है हमारा आरबीसी प्रिकर्सर्स का बोन मैरो में, जिसकी वजह से हमारा जो रेड ब्लड सेल्स जो होते हैं वो हमारे प्री मेच्योर हो जाते हैं, मतलब सही से वो डेवलप नहीं हो पाते हैं, जिसकी वजह से हमारा इनअफेक्टिव इरिथ्रोपोइसिस होती है। मतलब इरिथ्रोपोइसिस तो होती है बट जो हमारे आरबीसी जो होते हैं वो हमारे सही से मेच्योर नहीं हो पाते हैं, जिसको हम कहते हैं इनअफेक्टिव इरिथ्रोपोइसिस, जो कि हमारा कॉज करता है एनीमिया। मतलब सही से अगर हमारा सही रेड ब्लड सेल्स नहीं बनेंगे जो कि हमारे काम के नहीं होंगे, और जो जिसकी वजह से हमारा जब हमारा जो है सही मतलब जो है डेवलप आरबीसी जो हमारे सही अमाउंट में नहीं प्रेजेंट होंगे ब्लड में, तो उस केस में हमारा क्या होता है, हमारा एनीमिया कॉज हो जाता है। नेक्स्ट आता है हमारा sickle cell anaemia. Sickle cell anaemia में क्या होता है, हमारा इनहेरिटेड ब्लड डिसऑर्डर आता है, जिसमें हमारा जो है आरबीसी बिकल सिकल शेप्ड। इसमें क्या होता है हमारा ये जो होता है हमारा इनहेरिटेड ब्लड डिसऑर्डर होता है, जिसमें हमारा आरबीसी का जो शेप होता है वो हमारा सिकल शेप का हो जाता है and can block blood flow. हमारा जो है ये आरबीसी जो होते हैं हमारा सिकल शेप के हो जाते हैं और हमारा ब्लड फ्लो को ब्लॉक कर देते हैं, और जिसकी वजह से हमारा जो है पेन जो है हमारा कॉज होता है, जिसको हम कहते हैं सिकल सेल क्राइसिस। मतलब सिकल सेल एनीमिया में हमारा जो है सिकल सेल जो हमारी आरबीसी की फॉर्म हो रही है, उस सिकल सेल शेप के जो आरबीसी होते हैं जो जो पेन कॉज करेंगे उस पेन को हम कहेंगे sickle cell crisis. The cell die earlier causes anaemia. इसमें जो होता है हमारा जो सेल्स में होते हैं वो हमारे जल्दी मर जाते हैं, जिसकी वजह से हमारा जो है एनीमिया कॉज हो जाता है। ये जो होता है हमारा इसका कॉजेज क्या होता है हमारे, इस ये जो होता है हमारे जेनेटिक फैक्टर की वजह से होता है हमारा सिकल सेल एनीमिया।
नेक्स्ट हमारी आती है pathophysiology of sickle cell anaemia. Sickle cell anaemia की pathophysiology हमने जो है यहाँ दे रखी है, आप इजीली यहाँ से कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है हमारा define cancer, describe the pathophysiology of cancer. हमें जो है कैंसर को डिफाइन करना है और उसकी pathophysiology बतानी है। Cancer is a disease in which abnormal cell divide uncontrollably and destroy body tissue. Type of cancers are lungs cancer, colon cancer, breast cancer, prostate cancer, leukaemia और हमारा लिम्फेटिक कैंसर। बेसिकली हमारा कैंसर होता क्या है? कैंसर जो है हमारी एक डिजीज़ है जिसमें हमारा जो है एबनॉर्मल सेल डिवाइड होता है और हमारा जो है अनकंट्रोलेबल ग्रोथ होती है हमारी सेल्स की, जिसकी वजह से हमारा जो मास फॉर्म हो जाता है, मतलब एबनॉर्मल मास फॉर्मेशन हो जाता है, जिसकी वजह से हमारा जो है और टिश्यूज़ जो होते हैं जो कि हमारा और टिश्यूज़ को डैमेज करता है और हमारा डिस्ट्रॉय करता है बॉडी टिश्यूज़ को। हमारे टाइप्स ऑफ कैंसर कौन कौन से कैंसर्स होते हैं हमारे? बेसिकली लंग्स कैंसर, ये जो हमारे लोकेशन के अकॉर्डिंग जो हमारे कैंसर को डिवाइड कर रखा है, lungs cancer, colon cancer. Lungs cancer कहाँ पे होगा? हमारे लंग्स में। कोलोन कैंसर हमारा कहाँ पे होगा? हमारा कोलोन रीजन में हमारा कैंसर होगा तो उसे हम कोलोन कैंसर कहेंगे। ब्रेस्ट रीजन में हमारा कैंसर होगा तो उसे हम ब्रेस्ट कैंसर कहेंगे। प्रोस्टेट रीजन में अगर हमारा कैंसर होगा तो पोस्ट प्रोस्टेट कैंसर कहेंगे। ब्लड में अगर हमारा कैंसर होगा, ब्लड सेल्स में हमारा कैंसर होगा तो उसमें हम ल्यूकीमिया कहेंगे। और लिम्फेटिक्स जो हमारे नोड्स होती है उसमें अगर कैंसर डेवलप हो जाता है तो उसे हम लिम्फेटिक कैंसर कहते हैं। तो ये हमारे कुछ कैंसर्स के टाइप्स हैं। नेक्स्ट आ जाता है हमारा pathophysiology of cancer. Pathophysiology हमने जो है बहुत ज़्यादा शॉर्ट में कर रखी है, आप जो है इसको जब एग्जाम्स में लिखेंगे तो आप जो है इसको थोड़ा एक्सपेंड कर दीजिएगा। इसमें जो हमने ज़्यादा मतलब याद करने की वजह से हमने जो है इसको ज़्यादा शॉर्ट में कर रखा है। इसमें जो हमारे तीन स्टेप होते हैं pathophysiology में। सबसे पहले होता है हमारा activation of oncogene. Activation of oncogene, activation जो होता है हमारा ऑन्कोजीन जो होते हैं वो हमारे एक्टिवेट हो जाते हैं। सेकंड आता है हमारा suppression of apoptosis gene. Apoptosis gene जो होते हैं वो हमारे सप्रेस हो जाते हैं। और inhibition of tumour suppressive gene, और हमारा ट्यूमर सप्रेसिव जीन जो होता है वो हमारा उनका भी इनिबिशन हो जाता है। बेसिकली हमारा इसमें जो होता है हमारा ट्यूमर फॉर्म ज़्यादा होता है और जो भी हमारा फैक्टर्स होते हैं जो कि ट्यूमर को रिड्यूस करना होता है वो जो होता है हमारे सप्रेस हो जाते हैं, तभी जो हमारा कैंसर डेवलप हो पाता है। इसमें हमारा फर्स्ट आता है एक्टिवेशन ऑफ ऑन्कोजीन, इसको देख लेते हैं। इसमें जो होता है हमारा ट्रांसफॉर्मेशन हो जाता है, ट्रांसफॉर्मिंग वायरस होता है जो फिर इन्फेक्ट करता है होस्ट सेल में। होस्ट सेल में जो होता है हमारा प्रोंको प्रोटो ऑन्कोजीन जो है उसको कन्वर्ट कर देता है ऑन्कोजीन्स में, और ये जो होता है हमारा एक्टिवेट हो जाता है और ये जो हमारा कैंसर डेवलप करता है। नेक्स्ट सेकंड स्टेप आता है हमारा suppressor of apoptotic genes. Apoptosis apoptotic genes जो होते हैं उनका सप्रेशन हो जाता है। इसमें क्या होता है हमारा over expression of B C L two genes inhibition apoptosis in lymphocytic under expression of BAX also inhibit the apoptosis. अब आपने अगर एपोप्टोसिस अच्छे से पढ़ा हो एपोप्टोसिस का मैकेनिज्म, तो उसमें हमारा जो है बैक्स और हमारा बी सी एल टू वहाँ पर अवे था। तो आपको याद है कि बी सी एल टू का फंक्शन क्या था? बी सी एल टू हमारा वहाँ क्या करा रहा था, जो हमारा माइटोकॉन्ड्रिया उसमें जो हमारा लीकेज हो रही थी तो उसको जो हमारा कौन सा क्या करता है, हमारा B C L two prevent करता है। बी सी एल टू जो है हमारा माइटोकॉन्ड्रियल लीकेज को प्रिवेंट करता है। अब अगर ये माइटोकॉन्ड्रियल लीकेज को प्रिवेंट कर देगा तो हमारा जो सेल है वो हमारा मर नहीं पाएगा, और हमारा जो बी एक्स है, बी ए एक्स का जो हमारा इनिबिशन हो रहा है। अब बी ए एक्स क्या करता है, हमारा माइटोकॉन्ड्रिया में जो होता है हमारा पोर्स क्रिएट कर देता है। अब माइटोकॉन्ड्रिया में पोर्स जो हमारा क्रिएट नहीं कर पा रहा है क्योंकि बी ए बी ए एक्स जो है हमारा बैक्स जो है वो हमारा इनिबिट हो गया है। अब बैक्स इनिबिट हो गया और बी सी एल टू जो है वो हमारा उसका ओवर एक्सप्रेशन हो गया, मतलब वो ज़्यादा बना दिया है, और जिसकी वजह से हमारा जो है ये जो हमारा लीकेज को प्रिवेंट कर रहा है, और हमारा ये जो है बैक्स जो है वो हमारा इनिबिट हो गया, जिसकी वजह से हमारा लीकेज कर नहीं पा रहा है। तो बेसिकली हमारा जो है ऑन्कोजीन एक्टिवेट हो जाता है और हमारा बेसिकली वो जो सेल जो होती है वो डेथ भी नहीं हो पाता है, जिसकी वजह से वो अलाइव रहता है और अलाइव रह के वो जो हमारा एक मास फॉर्म कर लेता है। तो ये जो होता है हमारा इसका सेकंड स्टेप हो जाता है। सेकंड सेकंड स्टेप में क्या होता है हमारा सप्रेशन ऑफ एपोप्टोटिक जीन्स। जो भी एपोप्टोटिक जीन्स होते हैं उनका सप्रेशन हो जाता है। एपोप्टोटिक जीन्स कौन से होते हैं हमारा बी सी एल टू और हमारा जो है B A X. B C L two का जो हमारा ओवर एक्सप्रेशन हो जाएगा वो जो है ज़्यादा मात्रा में बन जाएंगे, जो कि हमारा प्रिवेंट करते हैं माइटोकॉन्ड्रियल लीकेज को। मतलब माइटोकॉन्ड्रिया में अगर छेद होंगे तो उनकी जो है लीकेज को प्रिवेंट करने में हेल्प करते हैं बी सी एल टू। अभी ये लीकेज प्रिवेंट कर देंगे तो हमारा सेल जो है डेथ नहीं हो पाएगी। इसी तरीके से हमारा बैक्स जो है ये जो है पोर्स क्रिएट करता है माइटोकॉन्ड्रिया में। अब ये जो है हमारा इसको रिड्यूस कर दिया है, तो जब अगर बैक्स को रिड्यूस कर देंगे तो हम जो पोर्स क्रिएट नहीं होगा, और पोर्स क्रिएट नहीं होगा तो सेल जो है अलाइव रहेगा और वो जो है हमारा कैंसर कॉजिंग में कन्वर्ट हो जाएगा। इसका थर्ड स्टेप आता है हमारा। थर्ड स्टेप में क्या होता है, inhibition of tumour suppressive gene. Third step में जो होता है हमारा ट्यूमर सप्रेसिव जीन होता है उसका भी इनिबिशन हो जाता है। ट्यूमर सप्रेसिव जीन के कौन सा होता है हमारा P fifty three. P fifty three जो होता है हमारा मेन ट्यूमर सप्रेसिव जीन होता है, जो if mutation occur in P fifty three it produce number of tumours. अगर हमारा जो है पी फिफ्टी थ्री जो होता है वो हमारा ट्यूमर सप्रेसिव जीन होता है, अगर उसमें ही हमारी म्यूटेशन हो जाए तो हमारा ये जो है बहुत सारे ट्यूमर्स का फॉर्मेशन कर देता है, जिसकी वजह से हमारा जो है कैंसर कॉज होता है। तो ये जो हमारी इसकी pathophhysiology थी। सबसे पहले हमारा जो है एक्टिवेशन होता है ऑन्कोजीन का, फिर हमारा जो है सप्रेशन हो जाता है हमारा एपोप्टोटिक जीन्स का, और हमारा इनिबिशन हो जाता है ट्यूमर सप्रेसिव जीन्स का। मतलब जो हमारे जीन्स जो है हमारे ट्यूमर को सप्रेस करना चाहते हैं उनका भी हमारा जो है इनिबिशन हो जाता है। तो इस तरीके से जो हमारा कैंसर जो है डेवलप होता है। इसी के साथ हमारा ये क्वेश्चन कंप्लीट हो जाता है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं pathophhysiology ऑफ AIDS. हमें जो है एक्सप्लेन करनी है pathophhysiology ऑफ AIDS की। इसमें जो होता है हमारा फर्स्ट स्टेप क्या होता है हमारा H I V enters the blood और टिश्यू ऑफ अ पर्सन। हमारा कहीं से भी हमारा जो है इन्फेक्शन हो जाएगा पर्सन को, तो हमारा एच I V virus जो है वो सबसे पहले हमारा एंटर करेगा बॉडी में, होस्ट सेल की बॉडी में, और बॉडी में जाके हमारा सबसे पहले जो हमारा सेल्स के पास जाएगा, और सेल्स के पास जाके हमारा जो है सी डी फोर जो एंटीजेंस होते हैं उसके पास जाके अटैच हो जाते हैं। जो हमारा ये contact with C D four antigens, जैसे हमारा यहाँ डायग्राम में बता रखा है, ये जो हमारा सी डी रिसेप्टर्स हैं, सी डी फोर रिसेप्टर्स, उनके साथ जाके हमारा ये जो है एच आई वी वायरस जो है वो जाके अटैच हो जाएगा। और अटैच होने के बाद क्या करेगा, H I V contain J P one twenty protein envelope. ये जो होता है हमारा प्रोटीन एनवलप होता है इसके पास, जिसको हम कहते हैं जे पी वन ट्वेंटी। ये जो होता है हमारा सबसे पहले इसके जो है कॉन्टैक्ट हो जाता है सी डी फोर रिसेप्टर्स के साथ of host cells. T lymphocytes, ये जो होता है हमारे टी लिम्फोसाइट्स होते हैं, टी टी लिम्फोसाइट्स जो होते हैं हमारे, उनके जो हमारा सी डी फोर रिसेप्टर्स होता है उसके साथ जाकर हमारा जो है एच आई वी वायरस अटैच हो जाएगा। फिर जो होता है हमारे इसकी अनकोटिंग होती है, हमारा uncoating of viral genome and viral genome gets attach with the host cells. हमारा जो है अनकोटिंग होती है हमारी वायरल जीनोम की, और वायरल जीनोम जो होता है वो हमारा अटैच हो जाता है होस्ट सेल्स से। Viral D N A get converted by reverse transcriptase to double stranded D N A combine with the host cell chromosomes. इसमें क्या होता है, हमारा रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन होती है हमारी, जब हमारा जो है एच आई वी वायरस जो है हमारा कॉज का, जो कॉज करता है हमारे AIDS को, तो उसमें क्या होता है हमारा रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन के थ्रू हमारा जो है ये जो है टू मार्क्स में आ जाता है हमारा एच आई वी वायरस जो है हमारा किस प्रोसेस की तरह, किस प्रोसेस के थ्रू जो हमारा AIDS को कॉज करता है। तो इसमें जो होता है हमारा रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन होता है। इसमें क्या होता है हमारा आर एन ए से जो हमारा डी एन ए बनता है। डी एन ए से अगर आर एन ए बनेगा तो उसे ट्रांसक्रिप्शन कहते हैं, बट हमारा जो है आर एन ए से जो है हमारा डी एन ए बनता है, ये होता है, इसे हम कहते हैं रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन। और ये जो होता है हमारा, ये होता है हमारा रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज एंजाइम होता है, उसकी हेल्प से जो होता है हमारा रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन होता है। इसमें जो होता है हमारा डबल स्ट्रैंडेड डीएनए बन जाता है combined with the host cells chromosomes. अब डबल स्ट्रैंडेड डीएनए बन गया है, ये हमारा होस्ट जो हमारा एचआईवी वायरस का जो आरएनए था वो हमारा ट्रांसक्रिप्शन हो गया, रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन होने के बाद ये डबल स्ट्रैंडेड डीएनए बन गया है। अब डबल स्ट्रैंडेड डीएनए बनने के बाद ये जो हमारा होस्ट सेल का जो हमारा न्यूक्लियस है और जो हमारा क्रोमोसोम्स मटेरियल है उसके साथ जाके अटैच हो जाएगा। ये हमारा जो combine with host cells chromosomes, हमारे क्रोमोसोम्स के साथ जाके अटैच हो जाएगा। Then it multiply and release progeny virions. हमारे जो है ये होस्ट सेल्स के क्रोमोसोम्स के साथ अटैच होके उसकी मल्टीपल कॉपीज़ बना देगा। अब मल्टीपल कॉपीज़ जो हमारी मल्टी ये जो है मल्टीप्लाई हो जाएगा और मल्टीपल कॉपीज़ बना के ये जो हमारे रिलीज़ कर देगा प्रोजन वायरस को, मतलब जो भी न्यू वायरस हमारा जो फॉर्म हुआ है उसको हमारा जो है ब्लड में रिलीज़ कर देगा। And these virus affect other T lymphocytes present in the body. और ये जो वायरस हमारे जो नए नए वायरस बन रहे हैं, जो हमारे क्लोन्स बने हैं वायरस के, वो जो हमारे अदर टी लिम्फोसाइट्स को जो है अफेक्ट करेंगे और इसी तरीके से हम उसको जो है हाईजैक करके वहाँ भी जो है हमारा न्यू एचआईवी वायरस का जो है प्रोडक्शन करेंगे। तो बेसिकली हमारा यही इसमें होता है, इसकी pathophysiology हमारा यही है। जब भी इसकी pathophysiology पूछी जाएगी तो आप जो है इसको डायग्राम के थ्रू जो है बहुत ईजिली समझा सकते हैं।
इसमें सबसे पहले हमारा क्या होता है, वायरस आता है। वायरस आके हमारा सी डी फोर रिसेप्टर से बाइंड होता है। सी डी फोर रिसेप्टर से बाइंड होने के बाद इसका जो है हमारा अटैच हो गया, अटैच होकर ये जो अपना जेनेटिक मटेरियल इंट्रोड्यूस करता है हमारे सेल के अंदर। सेल के अंदर जो हमारा थर्ड स्टेप में हमारा क्या होता है, जेनेटिक इन्फो जो मटेरियल है उसका आर एन ए वो हमारा अंदर आ गया, सेल के अंदर एंटर हो गया। ये जो हमारा क्रोमो जो हमारा रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन को करता है, हमारा रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज एंजाइम्स के प्रेजेंस में हमारा रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन होता है इसका, और ये जो हमारा कन्वर्ट हो जाता है डीएनए में, और डीएनए जो आता है हमारा ये हमारा जाता है क्रोमोसोम्स के साथ अटैच होकर हमारा जो है ट्रांसक्रिप्शन करता है और हमारा जो है इसकी कॉपीज़ बना देता है। बहुत सारी कॉपीज़ बनाने के बाद ये जो है हमारी इसका है जो है मल्टीप्लाई हो जाता है और ये जो हमारे नए नए वायरस जो है फॉर्म करता है, और नए नए वायरस जो है हमारे नए जो हमारे टी लिम्फोसाइट्स हैं जो कि अभी तक अनइफेक्टेड थे उनको जाके अफेक्ट करता है, उनके साथ जाके अटैच करता है और उनको भी हाईजैक करके उनकी नई नई मतलब वहाँ भी जो है अपनी नई नई एच आई वी के जो हमारे वायरस है उनको प्रोडक्शन करता है। तो यही हमारा होता है pathophysiology ऑफ AIDS में। तो इसी के साथ हमारा ये question paper जो हो चुका है कंप्लीट। तो चलिए गाइज मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, और जिन भी फ्रेंड्स को इस question paper में कोई भी डाउट है तो वो हमारे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकता है। जिन भी फ्रेंड्स को pharma से रिलेटेड नोट्स, practical files या previous year solve paper चाहिए वो हमारे Telegram channel से आके फ्री ऑफ कॉस्ट डाउनलोड कर सकता है। चलिए गाइस मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।